जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत बड़ी खुशखबरी, जिसका आपको बेसब्री से इंतजार था, काफ़ी दिनों से आपको इंतजार था। जी हाँ दोस्तों, ये भर्ती आपकी एएमसी सेंटर की, और आपको बता दूं इसमें एनए की परमानेंट भर्ती के साथ साथ जो आपको मैं जानकारी दूंगा वो आज आपकी सोल्जर जीडी की है, Clerk/SKT की है, सोल्जर ट्रेडमैन की और म्यूजिशियन की भर्ती भी दोस्तों एएमसी सेंटर में होगी। और वो सभी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा, कौन कौन से दिन आपको वहाँ पर फिजिकल होगा, तो सभी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में दूंगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, और जो भाई इस चैनल को पहली बार देख रहे हो जाकर दोस्तों इस सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर सब्सक्राइब का ऑप्शन है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर सेट कर लेना, ताकि आपको आने वाली जो भी अपडेट मिलेगी एएमसी सेंटर से रिलेटेड या किसी और सेंटर से रिलेटेड सभी जानकारी आपको इस चैनल पर देखने को मिलेगी। तो भाई जाकर सब्सक्राइब कर लेना। पहले चलिए दोस्तों आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल है, अगर इसने अभी तक ज्वाइन नहीं किया, आप ज्वाइन करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, लिंक पर क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना। वहाँ पर हम आपको अपडेट देते रहते हैं, जैसे कि हमने अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर आपको अपडेट दी थी। तो इसी प्रकार से दोस्तों आपको पहले तो बता दूं कि आपको पता तो लग गया होगा इससे पहले वाली वीडियो को आप जो हमने आपके लिए बनाई थी, इसमें कि आपकी जो भर्ती चलेगी वो इक्कीस से लेकर तेईस नवंबर तक चलेगी। केवल दोस्तों आपकी सोल्जर जो आपकी नर्सिंग असिस्टेंट है उसकी योग्य दोस्तों आपकी परमानेंट भर्ती है, इसलिए सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट की आपकी भर्ती अलग चलेगी। तेईस नवंबर तक आपकी ये भर्ती खत्म हो जाएगी, उसके बाद चौबीस नवंबर से दोस्तों आपकी भर्ती हो जाएगी दूसरी स्टार्ट। पहले मैं आपको सोल्जर जो एनए की उसमें आपकी एज कट ऑफ बता देता हूँ, एज कितनी वहाँ पर ली गई है आपकी बार। सोल्जर दोस्तों आपकी सोल्जर टेक्निकल नर्सिंग असिस्टेंट की यानी कि एनए की जो भर्ती है उसमें आपकी एज लिमिट है साढ़े सत्रह साल से लेकर तेईस साल तक। जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो है एक अक्टूबर दो हज़ार दो से लेकर एक अप्रैल दो हज़ार छः के बीच में आपके यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। और एक दोस्तों एक सवाल और है आपका, क्योंकि किसी के पास दोस्तों पीसीएम करे हुए है, उसने बाद में दोस्तों एडिशनल से उसकी बायो का एग्जाम दिया होगा, उसकी मार्कशीट दोस्तों अलग बन जाती है, तो वो भी यहाँ पर भर्ती देख सकता है। किसी ने पीसीएम से यानी पीसीएम से ट्वेल्थ की है, उसके उसने बाद में फिर एक अलग से बायो का एग्जाम दिया होगा, तो उसकी एक अलग से मार्कशीट आ जाती है, वो भी यहाँ पर भर्ती देख सकता है सोल्जर एनए की। तो उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं आपकी नेक्स्ट जो आपकी भर्ती है, यानी कि सोल्जर आपकी जीडी, ट्रेडमैन, क्लर्क, ये सभी भर्ती दोस्तों जो आपकी होगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों ये पीडीएफ देख सकते हो, ये आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी पीडीएफ, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। यहाँ पर आप देख सकते हो चौबीस नवंबर यानी कि तेईस नवंबर से तो आपकी भर्ती खत्म हो जाएगी सोल्जर एनए की। उसके बाद चौबीस नवंबर से दो दिसंबर तक आपकी भर्ती चलेगी। और ये दोस्तों आपकी भर्ती होगी, मैं आपको बता देता हूँ किसकी चीज़ की। एक तो आपकी क्लर्क की होगी, यहाँ पर आपके एसकेटी की है, सोल्जर जीडी की है, जिसमें कि दोस्तों आपके यहाँ पर ड्राइवर की भी है सोल्जर जीडी में। टेंथ पास ट्रेडमैन है अग्निवीर, जिसमें कि आपकी chef, washerman, steward, dresser, musician, दोस्तों म्यूजिशियन की ओपन कैटेगरी की भर्ती है। उसके बाद आपकी अग्निवीर ट्रेडमैन एट्थ पास की जो कि हाउस कीपर में दोस्तों आपकी भर्ती है। ये दोस्तों आपकी कंडक्ट होगी एएमसी सेंटर में चौबीस नवंबर से लेकर दो दिसंबर तक आपको यहाँ पर भर्ती चलेगी। और जो आपको यहाँ पर रिपोर्टिंग करनी है वो होगी दोस्तों आपको पहुँचना है number one military training battalion main gate पर दोस्तों आपको यहाँ पर रिपोर्ट करना है।
उसके बाद दोस्तों इसमें अभी आपको वैकेंसी बताता हूँ कितनी कितनी आपकी वैकेंसी है, सब चीज़ दोस्तों जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। यहाँ पर दोस्तों आप देखिए, यहाँ पर जो सोल्जर जीडी की है वो दोस्तों यहाँ पर आपकी जो भर्ती होगी वो आपकी डेट स्क्रीनिंग चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, तीन दिन आपकी भर्ती चलेगी, जिसमें एज है दोस्तों साढ़े सत्रह साल से लेकर इक्कीस साल तक। उसके बाद क्लर्क की और एस के टी की है वो दोस्तों आपकी सेम है, साढ़े सत्रह साल से लेकर इक्कीस साल तक। उसके बाद है सोल्जर ट्रेडमैन टेंथ पास की है वो भी साढ़े सत्रह से इक्कीस साल, और ट्रेडमैन एट्थ पास वो भी आपकी साढ़े सत्रह से इक्कीस साल दोस्तों सेम आपकी यहाँ पर है। और आपकी एज कट ऑफ के बारे में बात करता हूँ दोस्तों, एक अक्टूबर दो हज़ार दो से लेकर ये दोस्तों आपकी है सोल्जर जीडी के लिए, ट्रेडमैन एसकेटी के लिए और आपके क्लर्क के लिए, सभी के दोस्तों एक ही आपकी एज कट ऑफ है। एक अक्टूबर दो हज़ार दो से लेकर एक अप्रैल दो हज़ार छः तक आपकी यहाँ पर एज कट ऑफ रखी गई है। तो भाई आप देख सकते हो जिस जिसका इसके बीच में आपका बैठ रहा हो आपकी एज कट ऑफ। आपको अब बता देता हूँ कि यहाँ पर दोस्तों आपकी वैकेंसी कितनी है। देखिए दोस्तों जीडी की वैकेंसी यहाँ पर खुली नहीं है और ना ही दोस्तों ज़्यादातर किसी भी सेंटर में पता लगता है कितनी वैकेंसी आई है, लेकिन कुछ वैकेंसी जो ट्रेडमैन की खुल जाती है, जैसे कि आपकी अग्निवीर सेफ के दोस्तों चार वैकेंसी है, एक वैकेंसी वॉशरमैन की है, म्यूजिशियन की आपकी चार वैकेंसी जो कि टेंथ पास है, ओपन कैटेगरी में आप भर्ती देख सकते हो। आपके स्टेवर्ड की एक वैकेंसी, ड्रेसर की एक वैकेंसी, हाउस कीपर जो कि आपकी एट्थ पास से होगी चौदह वैकेंसी, क्लर्क की और आपकी यहाँ पर एसकेटी की यहाँ पर आपकी वैकेंसी ओपन नहीं किया, लेकिन हाँ यहाँ पर आपकी अवेलेबल है, भर्ती आपकी होगी। दोस्तों आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, आपको जो हमने पिछली वाली वीडियो में बताया था, जिसने नहीं अभी देखी हो वीडियो जाकर देख लेना। वैसे एक बार फिर बता देता हूँ आपको, यहाँ पर आपकी जो भेजना है आपके डॉक्यूमेंट्स आपको इस ईमेल आईडी पर भेजना है, U H Q दो हज़ार तेईस at the rate join A M C dot com पर यहाँ पर आपको भेजना है। एजुकेशन सर्टिफिकेट आपको भेजना है, अपना स्पॉन्सरशिप सर्टिफिकेट और रिलेशनशिप सर्टिफिकेट होगा, पर्सनल आईडी होगी आपकी, मोबाइल नंबर होगा जिससे आपकी मोबाइल आधार कार्ड लिंक होगा। आधार कार्ड दोस्तों आपको यहाँ पर भेजना होगा। दोस्तों ये चीज़ है दोस्तों आपकी जो आप यहाँ पर आप भेज सकते हो, आप अपने ट्रेड के हिसाब से यहाँ पर आप भेज सकते हो। और दोस्तों आपको बता देता हूँ कि जो आपका ये स्टार्ट हो जाएंगे रजिस्ट्रेशन, ये आपके पंद्रह सितंबर से लेकर जो आखिरी ये क्लोज होंगे वो होंगे आपके पंद्रह अक्टूबर को क्लोज हो जाएंगे। तो जो भाई देखना चाहते हैं तो अभी से रजिस्ट्रेशन कर देना। और भाई आपको इस भर्ती की जानकारी लेकर आपको खुशी हुई हो, आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना और सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आने वाली एमसी में जो भी अपडेट मिलेगी हम आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से जरूर बताएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं हम आपसे फिर किसी और नेक्स्ट अपडेट के साथ।